आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, अगर आप लोग minoxidil यूज़ कर रहे हो तो आपको उसके साथ में dropper यूज़ करना चाहिए या spray यूज़ करना चाहिए। तो दोनों मेरे पास में आपको मैं लाइव यूज़ करके दिखाऊंगा कि दोनों में से कौन सा बेटर रहता है, किससे आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं और कौन सा आपको यूज़ करना चाहिए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं, एक एंड में आप मेरे देख सकते हो कि मतलब spray है, ठीक है, एक एंड में मेरे dropper है। तो minoxidil आपको कौन सी यूज़ करनी चाहिए, dropper के साथ यूज़ करनी चाहिए या spray के साथ यूज़ करनी चाहिए। ये मेरे पास मोर एफ की आप देख सकते हो 5% है और ये चेकफोल की 5% है। तो अब दोनों मैं आपको यूज़ करके दिखाता हूँ, दोनों के मतलब क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलते हैं और रिजल्ट्स किसके बेटर देखने को मिलेंगे। अगर आप spray यूज़ करते हो तो देखो, सबसे पहले अगर आप spray यूज़ कर रहे हो तो किस वजह से ये मतलब एक्ट करता है, किस वजह से मतलब अगर आप इसको स्प्रे करते हो तो किस वजह से इसके अंदर से निकल के आता है। तो ये देखो फैल के जा रहा है, ठीक है, इस वजह से। अगर आप इसको अपने हेयर्स पे मारोगे तो ये देख सकते हो फैलता है ये, ठीक है, इतनी दूर से मारोगे तो फेस पे भी आता है और इधर भी। अगर यहाँ पे मारोगे तो ये देख सकते हो ज़्यादा हेयर्स पे लग रहा है। अगर इसको गैप दे के मारोगे तो ये देख सकते हो हेयर्स पे काफ़ी ज़्यादा वेस्ट होता है और ये आगे आने के चांस भी रहते हैं अगर ये एक जगह स्कैल्प पे निकल जाता है तो इसलिए मुझे spray काफ़ी अच्छा नहीं लगता। ये चीज़ मैंने आपको क्लियर कर दी। एक बार मैं और आपको दिखाता हूँ। अगर मुझे इतने से एरिया पे करना है और मैं इतनी दूर से कर रहा हूँ तो ये फैल के उधर आगे आ रहा है, और इतना पास से कर रहा हूँ, पास से कर रहा हूँ, सी इधर फैल के आ रहा है, ठीक है, इसके साथ में लग के। तो इसलिए spray ज़्यादा बेटर नहीं है, इसलिए मैं spray यूज़ नहीं करता और मैं किसी को बोलता भी नहीं कि आपको spray यूज़ करना चाहिए। अब आ जाती है dropper की बात। dropper देखा जाए तो इसमें आपको 1 ml minoxidil लेकर लगानी होती है। अच्छे से शेक करने के बाद आपको इसको इसमें ले लेना होता है, then इसको आपको निकाल कर इसमें से अपनी स्कैल्प में लगाना होता है। इसका क्या पैटर्न रहता है, तो इसमें minoxidil ली नहीं है मैंने, बट मैं आपको बता देता हूँ। तो इसमें क्या रहता है, जैसे मान लो आपने यहाँ पे यूज़ करनी है, ड्रॉप की इस एरिया पे मसल दिया, इधर ड्रॉप की मसल दिया, इससे क्या हेयर्स पे नहीं लगती। स्कैल्प पे आप देख रहे हो, अगर मैं इस वे से आपको अप्लाई करके दिखा रहा हूँ तो स्कैल्प पे लग रही है। चाहे कितना बीच में आपको यूज़ करना है, जैसे इधर यूज़ करना है, इसको लिया, यहाँ ड्रॉप की और मसल दी इस वे से, है ना। तो इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप यूज़ कर रहे हो तो आपको spray यूज़ नहीं करना चाहिए, आपको dropper यूज़ करना चाहिए। अभी कुछ दिन पहले मेरे पास एक भाई का मैसेज आया था कि भाई मैं spray यूज़ कर रहा हूँ और मुझे minoxidil से रिजल्ट्स नहीं मिल रहे। इसलिए एक ये भी मतलब रीज़न हो सकता है, अगर आप लोग spray यूज़ कर रहे हो तो minoxidil आपकी स्कैल्प में नहीं अच्छे से लग रही, लग तो रही है बट आपके हेयर्स पे लग रही है, स्कैल्प पे नहीं लग रही, इसलिए आपको रिजल्ट्स देखने को नहीं मिलते। तो अब से आप लोग इस बात का अच्छे से ध्यान रखना, अगर आप spray और मतलब dropper में कंफ्यूज हो रहे हो आपको कौन सा यूज़ करना चाहिए, तो आपको dropper यूज़ करना स्टार्ट करना है, ठीक है। spray की तरफ आपको बिल्कुल भी नहीं जाना। अगर आप spray यूज़ करोगे तो वो फैलता हुआ जाएगा और आपके हेयर्स पे ज़्यादा लगेगा, ज़्यादा आपकी स्कैल्प में नहीं लगेगा, ज़्यादा स्कैल्प में गया, कंप्लीटली आपकी स्कैल्प में लगना चाहिए, तभी आपको रिजल्ट देखने को मिलते हैं। अगर आपके हेयर्स पे मतलब लग रही है तो फिर आपको कोई रिजल्ट्स नहीं देखने को मिलेंगे। एक तो आपकी minoxidil वेस्ट हो रही है, मनी भी वेस्ट कर रहे हो और आपको रिजल्ट्स भी नहीं देखने को मिलेंगे, और रिजल्ट्स मिलेंगे तो बिल्कुल कम देखने को मिलेंगे, या हो सकता है आपको hair loss ज़्यादा देखने को मिल जाए कुछ टाइम में। अगर आप dropper यूज़ कर रहे थे पहले और अब आप spray पे मतलब शिफ्ट करते हो तो उसके कारण भी ये चीज़ आपको देखने को मिल सकती है। तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी चाहिए, आपको dropper यूज़ करना चाहिए, dropper से आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तो बस आज के वीडियो में इतना ही था, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया आपको क्या यूज़ करना चाहिए। तो ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को जरूर लाइक कर देना, because ऐसी मैं काफ़ी सारी वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ, लाता रहूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो सब्सक्राइब करके जरूर जाना और इंस्टा फॉलो कर लेना। कोई भी क्वेरीज रहती है तो आप मुझे यहाँ पे मैसेज करके पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।